नमस्कार, न्यूज हेडलाइंस में आपका स्वागत है। आज सुबह की ताज़ा खबरों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अफगान रेफ्यूजी पाकिस्तान से निकालने के लिए अफगान शरणार्थियों पर जुल्म, क्रूरता के दिख रहे निशान। शरणार्थियों का कहना है कि इस्लाम और मुस्लिमों के हिमायती मुल्क ही जब पाकिस्तान की क्रूरता पर चुप हैं, तो दुनिया के दूसरे देशों से उन पर हो रहे अत्याचारों के खिलाफ आवाज उठाने की उम्मीद ही नहीं की जा सकती है। दिल्ली वर्ल्ड फूड फेस्टिवल आज से, पीएम मोदी करेंगे उद्घाटन, दुनिया देखेगी भारत के खाद्यान्न। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज प्रगति मैदान में mega food event world food India 2023 feet के दूसरे संस्करण का उद्घाटन करेंगे। इजरायल वो जयशंकर बोले फलस्तीन मुद्दे का समाधान आवश्यक, लेकिन आतंकवाद अस्वीकार्य, बातचीत से हल ढूंढना जरूरी। संयुक्त सत्र को संबोधित करते हुए जयशंकर ने कहा कि 7 अक्टूबर को जो हुआ वह आतंकवाद का बड़ा कृत्य था। पूरे क्षेत्र में तनाव है। मध्य पूर्व के साथ साथ पूरा विश्व युद्ध के कारण चिंतित है। संघर्ष सामान्य नहीं होते। इन वर्सेस एसएल एनालिसिस, भारतीय तेज गेंदबाजों ने दुनिया को डराया, गिल श्रेयस का रन बनाना और राहुल की कीपिंग सुखद। भारत के लिए शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर और रविंद्र जडेजा ने अब तक ज्यादा रन नहीं बनाए थे। इस मैच में इन्हीं खिलाड़ियों ने शानदार बल्लेबाजी की। गिल और श्रेयस शतक से चूके और जडेजा ने अंत के ओवरों में तेजी से रन बनाए। वहीं गेंदबाजों ने वही किया जिसके लिए इस विश्व कप में भारतीय गेंदबाजी जानी जाती है। यूएस अमेरिकी अधिकारी बोले भारत की रक्षा जरूरतों को पूरा करना चाहता है अमेरिका, इसराइल युद्ध पर कही यह बात। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार 10 नवंबर को प्रस्तावित बैठक में अमेरिकी मंत्रियों के साथ भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह शामिल होंगे। इस दौरान दोनों देशों के मंत्री द्विपक्षीय मुद्दों पर विस्तार से चर्चा करेंगे और अमेरिका भारत के रिश्तों को मजबूत करने के लिए विस्तार से बात करेंगे। महाराष्ट्र जारांगे के अनशन खत्म करने के बाद बोले सीएम शिंदे, मराठा आरक्षण के लिए तैयार करेंगे बेहतर मसौदा। मुंबई में मीडिया से बात करते हुए सीएम शिंदे ने मराठा आरक्षण के लिए अनशन पर बैठे सभी लोगों से अपना विरोध वापस लेने की अपील की। उन्होंने उम्मीद जताई कि मनोज जारांगे द्वारा अपना अनशन वापस लेने की घोषणा के बाद अन्य लोग भी इसका पालन करेंगे।
दिल्ली स्कूल क्लोज्ड, बढ़ते प्रदूषण पर केजरीवाल सरकार का फैसला, दिल्ली में पांचवीं तक सभी स्कूल दो दिन बंद। राजधानी में बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए दिल्ली सरकार ने दो दिन स्कूल बंद का आदेश जारी किया। इसकी जानकारी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दी है। नर्सरी से लेकर कक्षा पाँच तक के स्कूल बंद रहेंगे। यूपी राज्य कर्मचारियों को दिवाली का तोहफा, चौदह लाख से ज्यादा कर्मचारियों को बोनस और चार फीसदी महंगाई भत्ता बढ़ा। प्रदेश सरकार ने राज्य कर्मचारियों को दिवाली के तोहफे के रूप में बोनस दिया है। इसके अतिरिक्त चार फीसदी महंगाई भत्ता भी दिया जाएगा। बोनस के रूप में छह हजार नौ सौ आठ रुपये मिलेंगे। इसका फायदा प्रदेश के चौदह लाख से ज्यादा कर्मचारियों को मिलेगा। आपको याद करवा दें, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। एप्पल लगातार चौथी तिमाही में एप्पल की बिक्री में गिरावट, आईफोन सहित अन्य सेवाओं से 23 अरब डॉलर का मुनाफा। एप्पल प्रमुख टिम कुक ने बताया कि आईफोन की बिक्री ने सितंबर तिमाही में एक नया रिकॉर्ड बनाया है। कंपनी ने आईफोन की बिक्री से 43.8 बिलियन डॉलर कमाए हैं। एप्पल म्यूजिक और आईक्लाउड सहित डिजिटल सेवाओं की बिक्री से कंपनी ने 22.3 डॉलर कमाए हैं। यूपी पत्नी ने करवा चौथ का व्रत नहीं रखा तो सिपाही ने सर्विस राइफल एके सैंतालीस से गोली मारकर की आत्महत्या। उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में नागफनी की शिव विहार कॉलोनी में किराए के मकान में रह रहे सिपाही ने सर्विस राइफल एके सैंतालीस से खुद को गोली मारकर आत्महत्या कर ली। पत्नी ने करवा चौथ का व्रत नहीं रखा था जो विवाद की वजह बना। भूटान भूटान के राजा का आठ दिवसीय भारत दौरा, चीन से सीमा विवाद के बीच प्रधानमंत्री मोदी से करेंगे मुलाकात। भूटान और चीन सीमा विवाद के बीच भूटानी राजा भारत आ रहे हैं। विदेश मंत्रालय के मुताबिक वे असम और महाराष्ट्र का भी दौरा करेंगे। हरियाणा हरियाणा के फतेहाबाद में अचानक उतारा पाकिस्तान का जहाज, इलाके में फैली सनसनी, जाने पूरा मामला। सदर थाना प्रभारी यादविंद्र सिंह ने बताया कि खेत में मिले गुब्बारे को कब्जे में ले लिया गया है। उच्चाधिकारियों को मामले से अवगत करवाया गया है। आगामी पड़ताल की जा रही है। ओपीएस रामलीला मैदान की तीसरी रैली, ओपीएस 18 फीसदी डीए और आठवें वेतन आयोग के गठन को लेकर हुंकार भरेंगे कर्मचारी।
Confederation of central government employees and workers के महासचिव एस बी यादव ने बताया कि केंद्र सरकार में रिक्त पदों को नियमित भर्ती के जरिए भरना, निजीकरण पर रोक लगाना, आठवें वेतन आयोग का गठन करना और कोरोना काल में रोके गए 18 महीने के डीए का एरियर जारी करना, ये बातें भी कर्मचारियों की मुख्य मांगों में शामिल। एससी कोर्ट ने कहा दलों को मिले चंदे का ब्यौरा दे चुनाव आयोग। संविधान पीठ बोली योजना में पारदर्शिता की जरूरत। संविधान पीठ ने पांच विचारों पर प्रकाश डाला जिन पर ध्यान दिया जा सकता है। ये पांच विचार हैं: चुनाव प्रक्रिया में नकदी को कम करने की आवश्यकता, अधिकृत बैंकिंग चैनलों को प्रोत्साहित और उनके उपयोग की आवश्यकता, पारदर्शिता, दलाली और बदले की भावना को वैध बनाने पर रोकथाम। डब्ल्यू एच ओ रेबीज खत्म करने के लिए कुत्तों की सत्तर परसेंट आबादी का टीकाकरण जरूरी, डब्ल्यू एच ओ ने की सिफारिश। रिपोर्ट में कहा गया है कि नई सिफारिशों को अपनाकर देश अपने।